हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं doctor Kumar education clinic. I am post doctorate in clinical medicine and the metabolic science. Last two decade से साउथ दिल्ली छतरपुर में एज ए क्लिनिकल फिजिशियन में प्रैक्टिस कर रहा हूँ। तो आज हम बात करेंगे कि IBS वाले जो पेशेंट हैं या जिन लोगों को ये लगता है कि उनको IBS है, उनको चेस्ट बर्निंग का जो प्रॉब्लम है, acid reflux का जो प्रॉब्लम है, बार बार जो उन्हें पैल्पिटेशन होता है, डिजीनेस होता है, घबराहट होती है, पसीना आता है, आखिर ऐसा क्यों होता है और उसके फिर क्या कॉज हैं। देखो, सबसे पहली बात तो ये है कि आज आपका जो एक मिथ है, एक कन्फ्यूज़न है, मैं उसको दूर करना चाहता हूँ। आप खुद से बैठिए, ये वीडियो देखिए, एक एक पॉइंट को लिखिए और यदि ये दस पॉइंट हैं, यानी दस सिम्टम्स मैं आपके बताता हूँ, इसमें से यदि आपको सेवन सिम्टम्स हैं तो फिर आपको IBS जैसी कंडीशंस हो सकती हैं। अदरवाइज़ ये मान लीजिए कि आपको IBS नहीं है, आपको या तो स्ट्रेस है या फिर एनजाइटी है या आपको फियर है या आपको ओसीडी है, आप ऑब्सेस हो गए हैं, यानी आपने बॉडी के एक पार्ट को पकड़ लिया है और उसमें जो सिम्टम्स आते हैं, जो चेंज आते हैं, उन्हीं को आपने बीमारी मान लिया है और ये आपने कहीं ना कहीं अपने को ऑब्सेस कर दिया है और उस ऑब्सेस एटीट्यूड के साथ आप कहीं ना कहीं here and there X Y Z treatment try कर रहे हैं, लेकिन कुछ नहीं हो पा रहा है। तो मैं आज आपको टेन सिम्टम्स बताऊंगा, उसमें से यदि आपको सेवन सिम्टम्स आते हैं, सात सिम्टम्स आपको पॉजिटिवली मिलते हैं और वो रेगुलरली होते हैं आपके साथ, तो फिर आप पॉजिटिव हो सकते हैं। यदि सेवन सिम्टम्स रेगुलरली नहीं होते, ऑन ऑफ होते हैं, तो फिर आपको IBS नहीं है। तो ये आप क्लियरली समझ लीजिए। सबसे पहला है ब्लोटिंग। यदि आपको ब्लोटिंग होती है, पेट फूलता है, गैस बनती है। दूसरा है गैस बनना, हाइपर एसिडिटी। गैस बनना कोई बीमारी नहीं है, लेकिन यदि आपको रेगुलरली हाइपर एसिडिटी होती है, पेट फूलता है, जलन होती है। थर्ड है वेट लॉस होना। यदि आपका वेट लॉस हो रहा है, पिछले सिक्स मंथ का आपको कैलकुलेटिव लेना होगा। आ, आपका यदि एपेटाइट रिड्यूस हो रहा है, रिड्यूस एपेटाइट यानी मतलब आपको भूख कम लग रही है। उसके बाद है आपको कॉन्स्टिपेशन होता है ऑन ऑफ। यदि आपको कभी कॉन्स्टिपेशन होता है, कभी लूज मोशन होता है, कभी डायरिया होता है। उसके बाद आता है एपिगैस्ट्रिक पेन। यदि आपको पेट में दर्द होता है, पेट में खिंचाव आता है, क्रैम्प्स आते हैं, लूज मोशन यदि हो आपको होता है, आपको फंक्शनल वीकनेस लगती है, शाम को आप थका थका महसूस करते हैं, आप टायर्ड फील करते हैं मेंटली फिजिकली। उसके बाद आता है यदि आपको ब्लड में स्टूल आता है। उसके बाद आता है कि चेंज ऑफ बाउल हैबिट, मतलब आपका जो स्टूल पास करने का तरीका है वो बदल रहा है। कभी आपको क्रैम्प्स आते हैं, कभी डिहाइड्रेशन होता है, कभी बल्की हो जाता है, कभी पतला हो जाता है और उसका विस्कोसिटी भी चेंज होता है, या फिर ब्लैक स्टूल ऑन ऑफ आ रहा है, तो फिर आपको IBS हो सकता है। तो ये टेन सिम्टम्स आप समझिए, इनको देखिए, अपनी बॉडी को ऑब्जर्व करिए, अपने बॉडी के साथ कनेक्टिविटी बनाइए और ख़ुद से ये आप कॉल लीजिए कि आपको IBS है या नहीं। देखो IBS जो बीमारी है वो किसी टेस्ट में तो नहीं आती है। आप बहुत सारे टेस्ट कराएंगे, सीटी कराएंगे, एंडोस्कोपी कराएंगे, एमआरआई कराएंगे, किसी में कुछ नहीं आने वाला है। ना ही तो डॉक्टर बदलने से कुछ होगा, ना ही बार बार टेस्ट कराने से कुछ होगा, ना ही बार बार थेरेपी बदलने से कुछ होगा। यदि IBS जैसी कंडीशन भी आपको है तो आप अच्छी नींद लीजिए, आप मेंटली बिजी रहिए, आप खाने में फाइबर लीजिए, टाइम से खाना खाइए, खाने को अच्छे से चू करके खाइए, माइंडफुल ईटिंग करिए और डीप ब्रीदिंग करिए और वॉकिंग करिए। डीप ब्रीदिंग, वॉकिंग, मेडिटेशन से आपके बॉडी के अंदर हीलिंग प्रोसेस स्टार्ट होगा, वो फास्टर होगा और आप खुद से ही, आपकी बॉडी ही आपको हील कर लेगी। देखो IBS का ना ही तो कोई टेस्ट है कंफर्मेटरी और ना ही IBS का कोई इलाज है। कुछ लोग कहते हैं कि IBS ना कोई बीमारी है ना ही कोई उसका इलाज है। ये केवल एक फियर वाली, ये केवल एक डिप्रेसिव एंजाइटी, एक दिमागी स्टेट है जो कि काफ़ी टेम्परेरी है, ये ऑटोमेटिकली ठीक भी हो जाता है। तो IBS की जैसी कंडीशंस यदि आप महसूस कर रहे हैं, ये पर्टिकुलर सिम्टम्स आपको हैं, तो ये वीडियो देखिए, अपने थॉट्स को करेक्ट करिए, मिथ कन्फ्यूजन में मत फंसिए। Thank you very much and take care yourself.